Hello friends, फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल SushantChessWise में। आज का टॉपिक है हमारा how to prepare before tournaments, और उसके लिए आज मैं लाया हूं कुछ एंड गेम्स। अभी तक हम मिडिल गेम पे फोकस कर रहे थे, किस तरह से टैक्टिकल पोजीशन सॉल्व करते हैं। आज आपको दिखाऊंगा कुछ एंड गेम्स को भी हम सेम तरह से स्टडी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं फर्स्ट पोजीशन को। एंड गेम्स में क्या होता है, कंसेप्ट और कैलकुलेशन इसका मिक्सचर करते हैं तो हमारा एंड गेम इंप्रूव भी होता है, और हम फोकस कर रहे हैं मेनली कैलकुलेशन पर। तो दो एंड गेम्स लाया हूँ कैलकुलेशन के ऊपर। पहला इजी है और थोड़ा, और दूसरा वाला जो है तो वो थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। चलिए फर्स्ट पोजीशन पर चलते हैं। व्हाइट टू प्ले है, आप देख सकते हो व्हाइट का किंग जो है वेल प्लेस्ड नहीं है, और व्हाइट का ई फोर का पॉन जो है वो मरने वाला भी है। के डी फोर आ रहा है ब्लैक का। पर पोजीशन जो है इधर white to play and draw है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। व्हाइट यहाँ पे अगर किंग मूव करे के सी वन अपोजिशन लेने के लिए, तो देखिए के डी फोर, और अब देखोगे के डी टू करते ही king takes E four losing हो जाएगा। K E four, K E two, फिर से किंग आएगा वापस D four, K D two, और अब देखोगे डी फाइव से अपोजिशन ले लेगा ब्लैक। और, और यहाँ पे अगर व्हाइट ई फाइव ट्राई करे के डी फोर को, तो ई फाइव करते ही देखिए D takes E five blunder, D takes E five को के डी टू ड्रॉन, तो यहाँ पे के ई फाइव करेगा ब्लैक, और फिर K D one, K D four, K D two को फिर से एक बार डी फाइव। और अब देख सकते हो कि ऑपोजिशन जो है अब ब्लैक को मिल गया है। किंग मूव करते ही ब्लैक किंग को एंट्री मिल जाएगा। किंग सिक्स्थ रैंक और पॉन उसके पीछे हो तो पोजीशन हमेशा विनिंग होता है। किंग पॉन के और उसके नेक्स्ट फाइल्स पे होना चाहिए, बस इतना ही कंडीशन है। तो अब देखो इस तरह से, और ये पॉन जो है फोर्स क्वीन हो जाएगा। तो व्हाइट के लिए ओनली जो ड्रॉइंग चांस है उसको अपोजिशन का यूज करना है। पहले पॉन को आगे कर देगा ई फाइव से। अब देखिए ये जो एक्सरसाइजेस है ये एक्चुअली कैलकुलेशन के है। क्यों? क्योंकि ई फाइव को देखिए डी फाइव फोर्स नहीं है, डी फाइव भी आ रहा है। कई बार लोग ध्यान नहीं देते, डी फाइव आता है और फिर किंग आके उस पॉन को ले लेता है और लूजिंग हो जाता है। पर इस केस में देखिए आफ्टर ई फाइव सबसे पहले देखते हैं डी करे तो क्या होगा। डी करे तो K C one distant opposition ले लिया, और अब K D four, K D two, K E four, K E two, कोई ब्लैक के पास तरीका नहीं है फ्री होने का, और गेम जो है ड्रॉन हो जाएगा। क्योंकि अभी देखिए किंग सिक्स्थ रैंक पे आया नहीं है, पॉन हालांकि पीछे है और अपोजिशन व्हाइट के पास है, तो इसके लिए गेम जो है ड्रॉन है। ब्लैक कर सकता है डी फाइव, यहाँ पे डी फाइव करते ही देखिए आएगा के सी टू, के सी टू को देखिए डी फोर, ये करना जरूरी है अब, क्योंकि के डी फोर करने से ई सिक्स लॉस्ट हो जाता है। अब डी फोर को देख सकते हो आप, K D three, K D five और simple move E six, E pawn D pawn के लिए ट्रेड हो जाएगा, K E six, K D four और गेम ड्रॉ। तो ये सब कैलकुलेशन हमें करना था। ये मैंने पहला एग्जाम्पल था, इसके लिए ज्यादा कैलकुलेट नहीं करा है, सीधा बता दिया है। नेक्स्ट पोजीशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। उसमें हम कैलकुलेशन ऑफ वेरिएशन, जो मेरा मेन पॉइंट था इस वीडियो को बनाने के पीछे, कि ओपोनेंट का जो मूव है वेरिएशंस को मिस नहीं करना, जो हमने मिडिल गेम में भी किया था वही करेंगे। तो यह है सेकंड पोजीशन हमारे सामने। देखिए व्हाइट टू प्ले दिखने में बहुत ही मुश्किल लग रहा है, पॉन डाउन भी है व्हाइट और किंग प्लेसिंग भी इतना अच्छा नहीं है। इस पोजीशन को हम प्योर कैलकुलेशन से भी सॉल्व कर सकते हैं, पर जो मैं टेक्निक बता रहा था लॉजिक के साथ कैलकुलेशन अगर यूज करें तो एंड गेम का जो स्किल है हमारा वो भी बढ़ता है और हमारा काम जो है कम कैलकुलेशन से हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि हम कैलकुलेशन के बदले में जस्ट लॉजिक यूज करें, दोनों का यूज करेंगे तो काम जल्दी होगा, कंक्लूजन पे जल्दी पहुंचेंगे। चलिए जैसे कि ये पोजीशन पे आते हैं, white to play and draw है टास्क। अब हो रहा क्या है यहाँ पे, कुछ सेट ऑफ स्क्वायर्स इसमें पहचानना जरूरी है। जैसे कि अगर हम सबसे पहले क्या देखेंगे कैलकुलेशन में, अगर व्हाइट के जी थ्री करते हुए जी फाइव पॉन के तरफ जाएगा तो हार जाएगा। तो समझिए के जी थ्री किया तो देखिए क्या होएगा, ब्लैक जो है के ई वन आ जाएगा और के जी फोर आते ही के एफ टू। ये बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है, ये बार बार आएगा। और अब देखिए K G five K F three के बाद जो है ब्लैक विनिंग हो जाएगा। सेम प्रॉब्लम क्या है देखिए लाइन के जी वन में, जैसे ही के जी वन करे यहाँ पे के जी वन को देखिए के ई वन ऑपोजिशन मिला, तो king and pawn and game का सबसे important concept opposition, K G two, K E two, K G three और फिर से देखिए किंग एफ वन। ये जो प्रॉब्लम है ना, इसका कोई इसमें सोल्यूशन ही नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर ब्लैक को ऑपोजिशन मिलेगा तो ये पोजीशन आएगा ही, और K G four K F two फिर वही problem, K G five K F three और ई पॉन जो है क्वीन होगा। तो अब ऑपोजिशन के सेट ऑफ स्क्वायर्स निकलते हैं। देखिए सबसे पहले देखिए क्या हो रहा है, जी वन को हमने देखा ई वन था, जी टू को ई टू है, यानी कि जब व्हाइट किंग ई टू पे हो ब्लैक चाहता है कि के ई टू हो, ओके, और सेम वे व्हाइट चाहता है जब ब्लैक किंग ई टू पे हो तो उसका किंग जी टू पे है, और सेम डी टू और एच टू है, यानी कि जब ब्लैक के डी टू करे तभी ही व्हाइट को के एच टू करना है। चलिए ये भी मैं दिखा देता हूं, अगर व्हाइट के एच टू करे फर्स्ट मूव तो क्या होगा, ब्लैक करेगा K D two opposition, king H three, फिर से देखिए distant opposition, K E two mistake है यहाँ पे, के ई टू को के जी टू ड्रॉन, तो के डी थ्री। और अब देखिए व्हाइट का किंग जो है फर्स्ट जाता है, जहां भी जाएगा ओपोनेंट ऑपोजिशन ले लेगा। फॉर एग्जाम्पल के जी फोर गया तो सीधा आप के ई टू आ सकते हो, और के जी थ्री को देखिए यहाँ पे दोनों ही राइट है, इधर के एफ वन ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो सीधा देखिए किंग को एंट्री मिल गया, K G four K F two. मैंने जैसे बताया था ये पोजीशन बार बार आएगा और ये देखिए फिर से जो है व्हाइट का लॉस्ट हो गया। इवन किंग एफ वन और किंग एफ टू से कुछ फायदा नहीं होता, क्यों? किंग एफ वन को भी देखिए के डी टू, फिर के एफ टू, ऑपोजिशन तो मिला, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम के डी थ्री है। के डी थ्री के टाइम व्हाइट का खुद का पॉन एफ थ्री पे है, तो ओनली ड्रॉइंग मूव यहाँ पे के एच थ्री है जो हम कर नहीं सकते। और फिर से आप देखो के जी टू को के ई टू, के जी थ्री को के एफ वन, यही पोजीशन बार बार आ रहा है। तो व्हाइट का ओनली मूव अभी तो आप समझ गए होंगे वो है के एच वन। कई बार क्या होता है गेम में जब कैलकुलेशन का टाइम इतना ज्यादा नहीं होता है या होता भी है तो प्लेयर जल्दी से सोचता है अरे डिस्टेंट ऑपोजिशन लेके देखते हैं बजाय कि हर एक लाइन को कैलकुलेट करे। तो लॉजिक को यूज करते हैं और उससे क्या होता है मूव थोड़ा इजीली मिल जाता है और फिर बस कैलकुलेशन करके क्रॉस चेक करना होता है कि चल रहा है कि नहीं लाइंस, जिसको हम कई बार एलिमिनेशन मेथड भी कहते हैं। उस लाइन को हटाओ जो दिखने में पहले खराब है उसको कैलकुलेट करके हटा दो। तो यहाँ पे देखिए चूज कैसे किया व्हाइट ने, के एफ वन या के एफ टू को जैसे मैं हटा दूं, अरे K D two opposition entry मिल रहा है, तो अब के एच वन को हम डायरेक्ट चूज कैसे करें, ऑपोजिशन हो रहा है डिस्टेंट, बस दो तीन इंपॉर्टेंट लाइन्स है यहाँ पे, कैलकुलेशन को हम ओमिट नहीं कर सकते। K H one good move, main move है यहाँ पे जी फोर, वो देखना बहुत जरूरी है क्योंकि जी फोर को अगर एफ जी करना पड़े तो ई पॉन देखिए E four E three E two E one queen check होगा और व्हाइट का जी एट क्वीन पहुंच नहीं पाएगा। तो इसके लिए जी फोर एक मेन वेरिएशन है। सबसे पहले व्हाइट ट्राई करेगा के डी टू, के ई टू को देखिए कोई फायदा नहीं है, जस्ट के जी टू, अब के ई थ्री को के जी थ्री, ऐसे ही घूमते रहेगा पोजीशन, के डी थ्री को K H three. G four line पे हम लास्ट में आएंगे क्योंकि के डी टू और वो ऑलमोस्ट सेम है। तो के डी टू को देखिए K H two, K D three, ये बेस्ट चांस है, इसको के एच थ्री। अब देखिए ब्लैक प्रोग्रेस नहीं कर पा रहा है क्योंकि ई फोर खेलने का कोई फायदा नहीं है। कभी भी ई फोर ट्राई करते ही क्या होगा, pawn takes pawn, king takes pawn, K G four और जी फाइव का पॉन चला जाएगा, गेम ड्रॉन होगा। अब देखिए ब्लैक किंग पास आएगा, K E three, K G three, king आएगा ई टू, क्योंकि ई फोर हम देख चुके हैं, फिर से takes takes K G four, K E two को के जी टू, और यहाँ पे फिर से करना पड़ेगा के डी वन, या एक और बार ट्राई कर सकते हैं K E one, K G one, K D one, K H one. तो हम स्टार्टिंग पोजीशन पे फिर से आ गए और यहाँ पे फिर ब्लैक कर सकता है देखिए जी फोर, पर जी फोर को देखिए कैलकुलेट करना बहुत जरूरी था। एफ जी को देखिए E four, G five, E three, G six, E two, G seven, E one queen check और ब्लैक विनिंग। पर जी फोर को देखिए good move K G two, और के जी टू को अब कुछ भी करे ब्लैक, जी एफ तो ब्लंडर है, जी एफ के एफ थ्री सीधा ड्रॉन है। तो यहाँ पे के डी टू सबसे बेस्ट ट्राई ताकि ई पॉन का रास्ता ओपन रहे। तो देखिए F G four, E four, G five, E three, G six, E two, G seven, E one, G eight queen. कोई भी क्वीन चेक से नहीं हुआ, पर देखिए व्हाइट क्वीन टोटली सेफ है, क्वीन फ्री में नहीं जाएगी। यही पोजीशन में अगर व्हाइट किंग एच थ्री पर होता तो फिर क्वीन एच वन चेक में व्हाइट की जो क्वीन है क्यू जी वन चेक से फ्री चली जाती, पर जी टू पे किंग सेफ है, जी एट की क्वीन सेफ है, तो गेम होगा ड्रॉन। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, इस तरह से हम एंड गेम पोजीशंस जो कॉम्प्लिकेटेड है उसको कैलकुलेशन इंप्रूव करने के लिए टूर्नामेंट के पहले यूज कर सकते हैं। नॉलेज भी बढ़ेगा और कैलकुलेशन भी इंप्रूव होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको ये लेसन्स पसंद आ रहे हैं। मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। Thanks for your time.